बिस्म आलाहिर रह्मान रहीम अस्सलाम आलेक। आप मैं से मुझे कोई बता सकता है कि आपने कम्प्यूटर कहां कहां देखा है घरों में, स्कूल में, किसी शॉप पे, किसी ओफेस में बिल्कुल, आपने बिल्कुल सई सोचा आज का हमारा चैप्टर भी ही है यूजिस अफ कम्प्यूटर आप अपने बुक का फर्स्ट पेज खोलें यानि कम्प्यूटर हमारे लिए बहुत जरूरी है और इनके बगेर हमारे लिए काम ना मुमकिन है इसलिए ये आजकल हर जगा यूज़ हो रहे है यानि घरों में हम इस लिए यूज़ करते हैं गेम्स केलने के लिए, मिल्जिक के लिए, कालकुलेशन के लिए, मुवी वगेरा देखने के लिए नव कम पेज नमबर टू स्कूल्स में कैसे यूज़ होते हैं कम्पूटर्स कम्पूटर्स आ यूज़ इन स्कूल्स बाइ टीचर्स फोर दो फॉलॉइं प्रिपरियर लेसंस यान लेसं प्लैंग करने के लिए टीचिंड डिफ्रेंट सब्जेक्स फॉम इंटरनेट से पढ़ाने के लिए रिपोर्ट कार्ट्स बनाने के लिए प्रोजेक्स और अदर सब्जेक्स को बढ़ाने के लिए इसके इलावा फिल्स बनाने के लिए कम्पूटर्स को हम कैसे इस्तमाल कर सकते हैं आपने कभी काटून्स देखें आप देखें काटून्स की मोमेंट हो रही होती है वो जो हैना डिफरेंट अक्टिविटीज कर रहे होते हैं वो इमेजन हो इस पॉसिबल क्रिएटि इन अनिमेशन फिल्म्स यूस्स तो बी डिफिकल टास्क पहले ही होता था कि जो अनिमेशन फिल्म्स होती थी वो बहुत मुश्किल काम होता था उसमें हर पिक्चर को वो लोग जमा करते थे और एक सिक्वेंस में जो है वो हाथों से रह रहे होते थे बच आप कंप्यूटर्स ने हमारे लिए ये काम बहुत ही एजी किया है और तस वाय नावदेश अनिमेशन इस अवरी वरी लाज बिसनस and everywhere people use this feature So what's animation? Animation is the technique of giving an object the appearance of moment by rapidly running a series of images of the object or character in different positions यानि animation ऐसा तरीका है जिसमें चीजे जो है वो मुव कर रही होती है और इतने जल्दी में कर रही होती है कि हम इमेजन भी नहीं कर सकते हैं उसमें सिल तस्वीर होती है और अबजेक्ट्स होते हैं और इमकी मोमेंट को बिलकुल नैनो सेकंड सी भी कम सेकंड लग रहे होते हैं Pictures can be easily modified nowadays on a computer to suit the requirement of a film और इसके लावा हम लोग special effects वागेन भी यूज करते हैं This is our lecture for today, have a good day